तो दोस्तों, भारतीय नौसेना के लिए बहुत बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है खरीदे जाने वाले 26 नए फाइटर जेटों को लेकर। दरअसल भारत सरकार की तरफ से इस खरीदी को लेकर एक बहुत बड़ा फैसला लिया गया है। दरअसल आप सभी इस बात को जानते हो कि भारत के नए एयरक्राफ्ट कैरियर के लिए 26 नए फाइटर जेट चाहिए और इसके लिए भारत सरकार ने यह फैसला लिया है कि यह जो फाइटर जेट खरीदे जाएंगे उनकी जो डील है वो डायरेक्ट गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट के साथ होगी और साथ में जिस भी फाइटर जेट को चुना जाएगा उसका मूल्यांकन खुद इंडियन नेवी के अधिकारी करेंगे और इंडियन नेवी के हिसाब से जो फाइटर जेट अच्छा साबित होगा उसी फाइटर जेट को भारत सरकार खरीदेगी। बस भारत सरकार का यहां पर सिर्फ एक ही रोल होगा कि जो डील होगी और जो भी फाइटर जेट जीतेगा उस देश की गवर्नमेंट के साथ हमारी भारत सरकार डायरेक्ट जाकर बातचीत करेगी और फाइटर जेटों की जो डील है उसको पक्का कर लिया जाएगा। और इस डील के अंतर्गत मेक इन इंडिया कार्यक्रम साथ में तकनीकी हस्तांतरण को लेकर किसी भी प्रकार की बात नहीं कही गई है। यानी यह पूरी संभावना है कि अब भारत सरकार तकनीकी की बजाय जल्दी से जल्दी फाइटर जेटों को भारतीय सेना को सौंपना चाहती है और इससे भारत की जो मेक इन इंडिया प्रोग्राम है उसमें इस डील को किसी भी प्रकार से इन्वॉल्व नहीं किया जाएगा, क्योंकि यह जो डील है उसमें भारत की बहुत बड़ी रणनीति जुड़ी हुई है भारत के स्वदेशी फाइटर जेट के इंजन को लेकर। दरअसल भारत सरकार चाहती है कि किसी न किसी प्रकार से भारत जेट इंजन के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बन जाए और जिस प्रकार से फ्रांस हमारे साथ मिलकर 110 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजन को बनवाने में भारत की मदद कर रहा है, वैसे ही अमेरिका ने भी मेक इन इंडिया कार्यक्रम के तहत अपने दो इंजन बनाने के लिए भारत के साथ बातचीत शुरू कर दी है और इसकी जो जानकारी है वो रक्षा मंत्रालय की तरफ से साझा करी गई है। दरअसल भारत के तेजस एम के वन में जो इंजन यूज होता है वो है G E four zero four engine और इसके अलावा जनरल इलेक्ट्रिक का G E four one four engine को भारत के मेक इन इंडिया कार्यक्रम के तहत बनाने पर बातचीत हो रही है और यह जो इंजन है आगे चलकर भारत के स्वदेशी फाइटर जेट जैसे कि अमका एम के वन, टेड बी एफ और तेजस एम के टू में यूज होगा। खैर दोस्तों, आप सभी के इस टॉपिक पर क्या राय है और क्या भारत सरकार को फाइटर जेटों की तकनीक लेनी चाहिए या फिर जेट इंजन की तकनीक, इस पर आप सभी की क्या राय है कमेंट बॉक्स में अपनी राय अवश्य दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।